श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले भैरव बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। जीवन में एक चीज़ बड़ा महत्वपूर्ण है कि आपका सबसे बना रहे, किसी से ठने ना। आपको देखकर कोई मुंह ना बनाए, आप किसी को देख के मुंह ना बनाइए। तो ये क्यों होता है? ये तब होता है जब दो व्यक्तियों का जो एनर्जी सिग्नेचर है वो मैच नहीं करता है। कई बार जाने अनजाने में हमारी जो शक्तियां हैं या हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है वो इस तरीके से एक हमारा व्यू रचना करता है जिसमें कुछ लोग हैं वो अनवांटेड हो जाते हैं और कुछ लोग हैं वो वांटेड रह जाते हैं। ठीक है, उनको आपका जो एनर्जी सर्कल है, जो ऑरा है, वो आपके पास आने देता है, बाकियों को वो बाहर हटाने लगता है। लेकिन किसी के व्यक्तित्व से आपका जो माया का जीवन है वो नहीं चलता है। किसी के आध्यात्मिक स्तर से आपका माया का जीवन नहीं चलता है। अगर किसी से आपको काम है तो आपको काम है, आपका काम उससे निकलना चाहिए। मूलभूत रूप से जो मोहिनी मंत्र होता है वो इसीलिए होता है कि आपसे कोई भी रिपल ना करे, आपको देख करके कोई भी भागे ना। ठीक है, मोहिनी मंत्र का ऐसे बहुत सारा जो है बहुत विधान है, लेकिन आज तीन विधान मैं आपको दूंगा जो कि बहुत आसान है और इन तीनों में से किसी एक मंत्र को आप पकड़ के अगर एक रात बैठ जाइएगा तो आपके पास एक सिद्ध मोहिनी मंत्र होगा। उसका प्रयोग आप कभी भी कहीं भी कर सकते हैं और उसको प्रयोग करने से यही होगा कि आपके पास लोग आकर्षित होंगे। ठीक है, पहला जो मंत्र है वो उद्यमेश्वर तंत्र से है, जो मेरा फेवरेट है, आप लोगों को पता है। इसको क्या करना है, इस मंत्र को दस हजार बार जाप करना है। किसी एक रात्रि में बैठ जाएंगे, अगर वो सोमवार की रात्रि है या फिर महाशिवरात्रि है तो अति उत्तम रहता है, नहीं भी है तो कोई भी रात, सब रात शिव का होता है, रात्रि जो भी है वो शिव और महामाया का है। तो बैठ करके सिर्फ नॉर्थ की तरफ देखते हुए, ठीक है, उत्तर की तरफ देखते हुए लाल आसन और एक रुद्राक्ष की जाप माला पर दस हजार जाप कर लेंगे। दस हजार जाप कर लेंगे तो ये मंत्र जो है आपका सिद्ध हो जाएगा। ठीक है, सिद्ध करने के बाद गोरोचन, सिंदूर और केसर, इन तीनों को मिला लें। किस चीज़ में? आंवला जो होता है उसके रस में, ठीक है, या फिर आंवला को साथ में डाल करके पीस लें, ठीक है। और फिर 108 बार जाप करके ये जो मिक्सचर है इसको आप अभिमंत्रित कर लें और इसका तिलक लगाएं। जब तक आप ये तिलक लगाएंगे आपका घोर विरोधी भी जो होगा वो आपका विरोध नहीं कर पाएगा। मंत्र क्या है? मंत्र है बहुत ही साधारण सा मंत्र है, 3 बार बोलूंगा। ओम नमो भगवते रुद्राय सर्वम जनम मोहनम कुरु कुरु स्वाहा। ओम नमो भगवते रुद्राय सर्वम जगन्मोहनम कुरु कुरु स्वाहा। ओम नमो भगवते रुद्राय सर्वम जगन्मोहनम कुरु कुरु स्वाहा। ये पहला मंत्र है। दूसरा जो मंत्र है ये तांत्रिक मंत्र है, ये तांत्रिक विधान या अघोर विधान से सिद्ध होने वाला मंत्र है। इसमें भी कोई बहुत ज़्यादा आपको टेक्निकल काम नहीं करना है, बहुत दिन तक इंतज़ार नहीं करना, सिर्फ एक दिन आपको लगेगा, ठीक है। आपको कहीं से भी एक उल्लू के पंख की व्यवस्था करनी है, ठीक है। आप जू से ले लीजिए या कहीं अगर उल्लू हो तो वहाँ से जा करके एक उल्लू का पंख उठा करके ले आइए और उस उल्लू के पंख को देखते हुए जो मैं मंत्र बता रहा हूँ, दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाएंगे, काला आसन रखेंगे, कमल का आसन रखेंगे और मंत्र का जाप करेंगे। हवन सामग्री या किसी भी तरीके की सामग्री का कोई प्रयोग नहीं होगा यहाँ पर। सिर्फ उस उल्लू के पंख को अपने बाएं हाथ में रख करके एक हाथ में जो है करमाला से जाप करेंगे। 51 माला जाप होना चाहिए इसका। मंत्र बहुत आसान है। ओम नमो अनरूठनी अश्व स्थिनी महाराज छनी फट स्वाहा। ओम नमो अनरूठनी अश्व स्थनी महाराज छनी फट स्वाहा। ओम नमो अनरूठनी अश्व स्थनी महाराज छनी फट स्वाहा। ये जब आप कर लेंगे तो ये जो उल्लू का पंख लाए हैं ये एक्चुअली आपका कलम है, लेखनी है, ठीक है, पेन। तो ये आपका सिद्ध हो जाएगा। उसके बाद एक भोजपत्र लेंगे, ठीक है, और बकरे का रक्त आपको व्यवस्था करना होगा। मैंने बताया था कि ये तांत्रिक विधान है, तो बकरे का रक्त ले लेंगे और उसके बाद वो जो हमारे पास कागज़ है उसमें 108 बार बोल बोल करके इस मंत्र को रख लेंगे, ठीक है। लिखते जाएंगे, लिख लेंगे। जब ये कंप्लीट हो गया तो ये आपका जो है ताबीज़ हो गया। इसको किसी ताबीज़ में नहीं डालना, इसको सीधे चाहे तो जेब में या टोपी में आप रख लेंगे तो जो भी आपके आसपास रहेगा, जि-, जितने देर ये ताबीज़ आपके पास रहेगी वो आपके वश में रहेगा, ठीक है। इस ताबीज़ को आप जीवन में एक ही बार सिद्ध कर सकते हैं। तीसरा जो विधान है <clears throat> ये और आसान है, इन सब विधानों में सबसे आसान है। इसका सिर्फ 1000 बार, अ, जो है जाप करने से ये सिद्धि हो जाती है। किसी भी अमावस्या के दिन आप जो है इसकी सिद्धि कर लेते हैं, ठीक है। फिर एक पक्षी आता है जिसको चीचिक कहते हैं, ठीक है। उस पक्षी का जो पंख होता है और थोड़ा सा कस्तूरी ले लेंगे, दोनों को पीस लेंगे साथ में, ठीक है। और पीस करके 108 बार जब पीस रहे तो 108 बार जो है मंत्र का जाप करेंगे। पहले सिद्धि करने के लिए 1000 बार, बार इसका जाप कर लिया किसी अमावस्या की रात को। उसके बाद इस पक्षी का, अ, जो पर है वो ले लिया, थोड़ा उसमें कस्तूरी मिला दिया और उसके जब पीसते रहेंगे तो 108 बार मंत्र का उच्चारण करेंगे। और फिर जो तिलक तैयार होगा उस तिलक को आपको लगा लेना है। इससे क्या होता है कि जब तक आप तिलक लगाएंगे तब तक मोहिनी बनी रहेगी। तो मंत्र क्या है? मंत्र है ओम। ओम नहीं है, ठीक है, ओम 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 मत बोलिएगा वरना मंत्र खराब हो जाएगा। ओम श्रीम धुम धुम सर्वम मोहयतु ठह ठह। क्या है मंत्र? ओम श्रीम धुम धुम सर्वम मोहयतु ठह ठह। ओम श्रीम धुम धुम सर्वम मोहयतु ठह ठह। तो ये तीन ऐसे मंत्र हैं जिसको आप जब भी जाप करेंगे तो आपको एक रात्रि में साधना की सिद्धि मिल जाएगी और सिद्धि मिलने के बाद आप जो है इसका प्रयोग कभी भी कर सकते हैं, ठीक है। एक आपको बोनस वीडियो सुनने के लिए मैं मंत्र बता दे रहा हूँ। इसका जो है थोड़ा लंबा होता है लेकिन ये सबसे प्रभावी मंत्र है। ये जगत मोहिनी का मंत्र है। मतलब एक बार अगर आपने सिद्ध कर लिया तो फिर कुछ करने की आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन 1 लाख बार इसका जाप करना है, ठीक है। और पान का जो है जड़ उसको खोद करके उसको पीस करके 7 बार अभिमंत्रित करके रख लेना है, ठीक। इतना करने से ये जीवन भर आपके लिए ये मंत्र काम करता है। उड्डमेश्वर तंत्र से है, मंत्र है ओम उड्डमहेश्वराय सर्वजन मोहनाय अम आम इम ईम उम ओम रिम रीम फट स्वाहा, ठीक है। तो ये चार मंत्र हैं आपके लिए। इन चार मंत्रों को अगर आप सिद्ध कर लेते हैं तो कभी भी दुश्मनों का या फिर जो कार्य क्षेत्र है उसमें विरोधियों का सामना नहीं करना पड़ता है। इसमें जो अंतिम मंत्र है वो वैसे लोग प्रयोग करें जो राजनीति में हैं, जो एक्टिंग करियर में है, मतलब जिनको नटी यक्षिणी की आवश्यकता पड़ती है, ऐसे लोगों के लिए ये अंतिम मंत्र है। जो आम जनमानस है, जो व्यापार में है, जो पब्लिक डीलिंग में है, छोटे मोटे, जो कहीं नौकरी करता है या जो पारिवारिक विषयों को लेकर परेशान है, वो जो शुरू का तीन मंत्र है उसी को करें, उसी में आप लोगों के लिए समाधान हो जाएगा। आज के लिए इतना ही। भगवान भैरव आप सभी को अनंत सिद्धियां दे, ऐसी मेरी उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश अलख आदेश।
देवराजसेव्यमानपावनाङ्घ्रिपङ्कजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरम्।